Hello everyone, welcome back to class. तो कैसे हैं आप सभी लोग? होपफुली बढ़िया होंगे। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं और आज हम कवर करेंगे उत्तराखंड शिक्षा, भाषा, साहित्य, पुस्तकें एवं पत्र-पत्रिकाएं। इसमें आपके पास हैं 20 इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज और ये है इस लेसन का part-1, part-1। तो चलिए शुरू करते हैं। और आपके लिए पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कण्वाश्रम किस जिले में अवस्थित है? तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है, पौड़ी जिले में। कण्वाश्रम पौड़ी जिले में स्थित है। कण्वाश्रम Uttarakhand में स्थित एक प्रसिद्ध धार्मिक स्थल है। गढ़वाल जनपद में कोटद्वार से 14 किलोमीटर की दूरी पर शिवालिक पर्वत श्रेणी के पाद पर प्रदेश में हेमकूट और मणिकूट पर्वतों की गोद में स्थित कण्वाश्रम ऐतिहासिक तथा पुरातात्विक दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल है। और वर्तमान समय में इसे पौड़ी जिले में चौका घाट के नाम से जानते हैं कण्वाश्रम को। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन है, रुड़की इंजीनियरिंग विश्वविद्यालय ने 2001 में दर्जा प्राप्त किया है देश के कितनवें आईआईटी का? तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है, सातवें आईआईटी का। रुड़की इंजीनियरिंग विश्वविद्यालय ने 2001 में सातवें आईआईटी का दर्जा प्राप्त किया है। इस कॉलेज को 21 सितंबर 2021 को भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी का दर्जा प्रदान करने करते हुए इस देश का सातवां भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बनाया गया था। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपके लिए अगला क्वेश्चन है, उच्च शिक्षा निदेशालय कहाँ अवस्थित है या स्थित है? तो ऑप्शन नंबर डी नैनीताल आपका सही आंसर है। उच्च शिक्षा निदेशालय नैनीताल जिले में स्थित है। और इसके बारे में कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो है नहीं, इसीलिए हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन है, स्कूल चलो अभियान कितने वर्ष के बच्चों के लिए संचालित है? ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है, 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए। स्कूल चलो अभियान राज्य में 1 जुलाई 2001 से संचालित इस अभियान का मुख्य उद्देश्य सभी को शिक्षा और सभी को ज्ञान है। इस अभियान के मुख्य लक्ष्यों में छः से चौदह वर्षों के बच्चों का शत प्रतिशत नामांकन, बच्चों का विद्यालयों में सत्र पर्यंत शत प्रतिशत ठहराव, बालिकाओं तथा एस सी एस टी शिक्षा पर विशेष बल, जन समुदाय की भागीदारी तथा 2010 तक कक्षा 1 से 8 तक की शिक्षा का सार्वजनिकरण करना है। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बोली Uttarakhand की नहीं है? तो होपफुली कि आपको ये आंसर पता होगा। और आपका जो इसमें जो Uttarakhand की बोली नहीं है वो है option number A Bhojpuri. Bhojpuri Uttarakhand राज्य की बोली नहीं है। इसके अलावा जौनसारी, कुमाऊनी, गढ़वाली और अन्य Uttarakhand के राज्य की बोलियां हैं। इन बोलियों के बारे में हम आगे चर्चा करेंगे और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यदि अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अगला क्वेश्चन है, मानवोदय काव्य की रचना किसने की थी? तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये Uksssc में पूछा गया क्वेश्चन है। आरओ और एआरओ में 2017 में ऑलरेडी ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है, भरत, भरत कवि। मानवोदय काव्य की रचना भरत कवि ने की थी। तो ये इम्पोर्टेंट है, सभी इम्पोर्टेंट हैं, लेकिन ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, तो आप इसको कैपेबल कर लीजिए, कंप्लीट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है आपके लिए, देश का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय सन 1960 में कहाँ स्थापित किया गया था? तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है, पंतनगर में। तो वो कॉलेज था जीबी पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय। देश के इस प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना 17 नवंबर 1960 को पंतनगर में नेहरू जी के कर कमलों द्वारा की गई थी। वर्तमान में यह उधम सिंह नगर जिले में अवस्थित है। इसका पूरा नाम गोविंद बल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय पंतनगर है। इस विद्यालय के प्रथम कुलपति doctor Kenneth Anthony Parker Stevenson ji थे। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, गढ़वाल समाचार पत्र किस जिले से प्रकाशित होता था? तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है, पौड़ी जिले से। गढ़वाल समाचार पत्र पौड़ी जिले से प्रकाशित होता था। और इसके बारे में कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो है नहीं हमारे पास, इसीलिए हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, चंद्र सिंह गढ़वाली अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान कहाँ है? तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है, ऋषिकेश में। चंद्र सिंह गढ़वाली अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान ऋषिकेश में है। चंद्र सिंह गढ़वाली अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान केंद्र सरकार द्वारा ऋषिकेश में स्थापित अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी एम्स ने फरवरी 2014 से कार्य करना शुरू किया था। इस संस्थान की गोपेश्वर में एक ट्रामा सेंटर भी है थी, स्थापित की गई थी और यह संस्थान दिल्ली के एम्स की एक शाखा होने के बजाय अपने आप में एक पूर्ण संस्थान है। ओके, तो दोस्तों अभी एमसीक्यू सीरीज चल रही है, तो अभी पहले इनको कंप्लीट करेंगे, उसके बाद हम एक्सप्लेनेशन के साथ सभी लेसन को कंप्लीट करेंगे। तो चलिए आगे चलते हैं। और अगला क्वेश्चन है, एशिया का प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज स्थापित किया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है रुड़की में। भारतीय प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी संस्थान रुड़की यानी उत्तर भारत में तकनीकी शिक्षा के मामले में सबसे प्रतिष्ठित संस्थान रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज देश एवं एशिया का सबसे पुराना इंजीनियरिंग कॉलेज है। भारत के औद्योगिकरण तथा गंगा नहर के निर्माण में लगे लोगों को प्रशिक्षण देने के लिए इस संस्थान की स्थापना सन अठारह सौ सैंतालीस में हुई। अठारह सौ चौवन से इसका नाम Thompson college of civil engineering हो गया था। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल एंशिएंट एंड मॉडर्न पुस्तक किसने लिखी थी? तो इसमें आपका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, पातीराम। इनके बारे में तो मैंने आपको पहले भी बता दिया, तो थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं। गढ़वाल एंशिएंट एंड मॉडर्न पुस्तक यानी बुक के लेखक हैं पातीराम जी। इनके बारे में तो मैंने आपको सबसे पहली वाली वीडियो में बता दिया था। यदि अभी तक आप लोगों ने वो वाली वीडियो नहीं देखी तो चैनल पर विजिट कीजिए और उन वीडियोस को भी देखिए। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे। और अगला क्वेश्चन है, हेमवंती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा कब मिला? तो वो है आपका सही आंसर पंद्रह मार्च 2009 को। पंद्रह मार्च 2009 को हेमवंती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा प्राप्त हुआ था। ये आंसर हमने परीक्षा वाणी पुस्तक से लिया है। तो हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध पुस्तक मसूरी मेडले के लेखक कौन है? तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है, प्रोफेसर गणेश शैली जी। प्रोफेसर गणेश शैली जी ने मसूरी मेडले के मसूरी मेडले के लेखक हैं। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हरिद्वार पर आधारित पुस्तक न्यूज़ इन इंडिया के लेखक कौन हैं? तो आपका जो सही आंसर है वो है option number A, Job Francis White. Job Francis White news in India पुस्तक के लेखक हैं और उन्होंने वह पुस्तक हरिद्वार पर आधारित है, उनकी वो पुस्तक हरिद्वार पर आधारित है। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, Uttarakhand प्राविधिक शिक्षा एवं परीक्षा परिषद स्थित है। तो ऑप्शन ए है देहरादून में, ऑप्शन बी है रुड़की में, ऑप्शन सी है नरेंद्र नगर में, ऑप्शन डी है श्रीनगर में। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है रुड़की में। Uttarakhand प्राविधिक शिक्षा एवं परीक्षा परिषद रुड़की में स्थित है। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल की दिवंगत विभूतियाँ के लेखक कौन हैं? तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है, भक्त दर्शन जी गढ़वाल की दिवंगत विभूतियाँ के लेखक हैं। और अगला क्वेश्चन है, Uttarakhand में कुली बेगार प्रथा नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है, डॉक्टर शेखर पाठक जी। डॉक्टर शेखर पाठक जी, इनके बारे में तो आप पहले से जानते हैं। तो हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, क्योंकि इनके बारे में मैं आपको बहुत पहले बता चुका हूँ। और अगला जो क्वेश्चन है वो है, निम्न में से कौन सा पत्र देहरादून से प्रकाशित नहीं होता है? तो वो देहरादून से नहीं होता है, वो है देवभूमि। देवभूमि में प्रकाशित होता है नंदप्रयाग चमोली से, जो कि एक साप्ताहिक पत्र है। देवभूमि एक साप्ताहिक पत्र है। यह कहाँ से निकलता है? चमोली से, यानी नंदप्रयाग से। और बाकी ये सभी निकलते हैं आपके Garhwal post, Shahi Times, Himachal Times, Dehradun से प्रकाशित होते हैं। अगला क्वेश्चन है, समाज के वंचित वर्ग को उत्कृष्ट शिक्षा दिलाने हेतु देवभूमि मुस्कान योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है 2009 में। देवभूमि मुस्कान योजना 2009 में शुरू की गई थी। यह योजना समाज के वंचित वर्ग के छात्रों को उत्कृष्ट शिक्षा दिलाने के लिए शुरू की गई है। इस योजना के तहत निःशुल्क शिक्षा दी जाती है। खनन कार्य से जुड़े लोगों के बच्चे भी इस योजना में सम्मिलित हैं। इनके लिए राज्य में कुल इकतालीस शिक्षा केंद्र चिन्हित हैं। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे हम थोड़ा पढ़ेंगे। British Garhwal gazetteers, H G Walton, Himalayan Parichay, Rahul Sankrityayan, Himalayan travels, Jot Singh Negi, Almora gazetteers, A F T Atkinson. तो आपका जो इसमें सुमेलित नहीं है वो है option number D, Almora gazetteers. तो थोड़ा सा इनके बारे में एक्सप्लेन कर दूं। तो ब्रिटिश गढ़वाल गजेटियर्स के लेखक हैं H G Walton. Himalayan travels के जो लेखक हैं वो हैं जोत सिंह नेगी। और अल्मोड़ा गजेटियर्स के लेखक कौन हैं आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं, टिप्पणी कर सकते हैं, क्योंकि इनके बारे में मैंने आपको बता रखा है। और ये थे हमा ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन इस पार्ट का। तो बने रहेगा हमारे साथ। तो दोस्तों हमसे जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। होपफुली कि आज की क्लास में आपको बहुत कुछ समझ आया होगा। और ये था हमारा इस चैप्टर का part-1, और पार्ट टू आएगा कल। आशा करूँगा कि आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई है तो अपने दोस्तों का साथ शेयर कीजिए। आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए। बने रहेगा हमारे साथ। Thanks for watching, stay connected, stay blessed.